Renderforest.com.
नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ कुमार गौरव और हमारे इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सभी लोगों का स्वागत है। हम लोग अपना टॉपिक आधुनिक भारत पढ़ रहे हैं, आधुनिक भारत का इतिहास। और इस आधुनिक भारत में हम लोग बहुत सारे टॉपिक को पढ़ चुके हैं। जैसे सबसे पहला टॉपिक हमने उत्तरकालीन मुगल, दूसरा यूरोपियन कंपनीज इन इंडिया, और उसके बाद बहुत सारे टॉपिक को, सारे टॉपिक का जो है वीडियो यही इसी प्लेटफॉर्म पर जो है वो पड़ा हुआ है, आप देख सकते हैं और टेलीग्राम चैनल से उसका पीडीएफ भी प्राप्त कर सकते हैं। अच्छा, एक चीज़, दूसरी चीज़ हमने लास्ट क्लास में बंगाल विभाजन, मुस्लिम लीग, मुस्लिम लीग के बाद सूरत विभाजन, सूरत विभाजन के बाद हम लोगों ने मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म यानी मॉर्ले मिंटो सुधार को हमने पढ़ा था। आज हम लोग अपना अगला टॉपिक यानी दिल्ली दरबार, इसको पढ़ने जा रहे हैं। आप लोग समझेंगे हर बात को। और देखिए, मेरा प्रयास ये रहता है कि हर चीज़ को हम लोग कंसेप्चुअली यानी कंसेप्ट के बेस पर पढ़ें कि आखिर ऐसा हुआ तो हुआ क्यों। अच्छा, दिल्ली दरबार 1911, ये 1911 की घटना है। <clears throat> दिल्ली दरबार 1911। <clears throat> सुनिए, 1911 में, 1911 में टॉपिक का नाम है दिल्ली दरबार। 1911 में ब्रिटेन के सम्राट, यानी 1911 में ये ब्रिटेन के शासक या ब्रिटेन के सम्राट, और क्या नाम था उनका? जॉर्ज फिफ्थ। ब्रिटेन के सम्राट जॉर्ज फिफ्थ और उनकी मैडम यानी महारानी मैरी, महारानी मैरी या रानी मैरी, कुछ भी कर सकते हैं आप, महारानी मैरी। दोबारा से सुनिएगा, 1911 में, 1911 में ब्रिटेन के सम्राट जॉर्ज फिफ्थ और उनकी मैडम यानी महारानी मैरी वो भारत यात्रा पर आए थे। बेटा 1911 में दिल्ली दरबार था क्या? आपसे कोई पूछे दिल्ली दरबार था क्या, तो देखो 1911 में ब्रिटेन के सम्राट जॉर्ज फिफ्थ और महारानी मैरी भारत यात्रा पर आए थे। क्योंकि हमारा देश अंग्रेजों का गुलाम था, अंग्रेजों का उपनिवेश था, अंग्रेजों की सत्ता थी, तो ये जो ब्रिटेन के सम्राट जॉर्ज फिफ्थ, ये हमारे देश के भी सम्राट थे, हमारे देश के भी राजा थे, क्योंकि हम अंग्रेज़ों के खुद गुलाम थे।
ब्रिटेन में बैठी हुई सत्ता हम पर शासन कर रही थी, इसलिए ये हमारे देश के भी राजा थे। और 1911 में जॉर्ज फिफ्थ और महारानी मैरी जब ये भारत यात्रा पर आए तो इनके स्वागत के लिए बेटा दिल्ली में भव्य दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया, क्योंकि ये राजा थे और राजा दरबार में बैठता है, इसलिए इनके स्वागत में भव्य दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया। बोर्ड पर सारी बात लिखी हुई है कि 1911 में ब्रिटेन के सम्राट जॉर्ज फिफ्थ और महारानी मैरी भारत यात्रा पर आए और इनके स्वागत में भव्य दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया 1911 में। एक चीज़, दूसरी चीज़ मैं आपको बताऊं, दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया, अच्छी बात है। और इस समय हमारे देश का वाइसराय जो था वो था Lord Hardinge, Lord Hardinge second. ये लॉर्ड हार्डिंग सेकंड जो है वो हमारे देश का वाइसराय था जब दिल्ली दरबार हुआ। ठीक है, दिल्ली दरबार के समय भारत का वाइसराय लॉर्ड हार्डिंग था। इस दिल्ली दरबार में दो निर्णय लिए गए बेटा। पहली चीज़ तो 11 दिसंबर, 11 दिसंबर 1911 को ये दिल्ली दरबार प्रारंभ हुआ था और 12 दिसंबर 1911 को, 12 दिसंबर 1911 को निर्णय लिया गया। क्या निर्णय लिया गया? पहला निर्णय ये लिया गया कि बेटा जो बंगाल विभाजन हुआ है, जो बंगाल विभाजन हुआ है उसको रद्द किया जाता है, उसको रद्द किया जाता है। लेकिन बंगाल वास्तव में एक बहुत बड़ा राज्य है, इसीलिए उड़ीसा को और बिहार को बंगाल से अलग किया जाता है और असम को एक कमिश्नरी क्षेत्र बनाया जाता है। दोबारा से सुनिएगा, बंगाल विभाजन में 12 दिसंबर 1911 को निर्णय ये लिया गया कि बंगाल विभाजन को रद्द किया जाता है। दिल्ली दरबार में 12 दिसंबर 1911 को निर्णय ये लिया गया कि बंगाल विभाजन को रद्द किया जाता है, लेकिन बंगाल वास्तव में एक बहुत बड़ा राज्य है, इसलिए उड़ीसा, बिहार और असम इन दोनों क्षेत्रों को बंगाल से इन बंगाल से इन तीनों क्षेत्रों को अलग कर दिया जाता है और असम को कमिश्नरी राज्य बनाया जाता है।
दूसरा निर्णय क्या लिया गया कि जो भारत की राजधानी है कलकत्ता, जो भारत की राजधानी है कलकत्ता, उसे बदल करके नई दिल्ली किया जाता है, उसे बदल करके नई दिल्ली किया जाता है। दोबारा से सुनिएगा, इस दिल्ली दरबार में 12 दिसंबर 1911 को दो निर्णय हुए। पहला निर्णय फर्स्ट ऑफ ऑल कि बंगाल विभाजन को रद्द कर दिया गया, जो 16 अक्टूबर 1905 को लॉर्ड कर्जन के द्वारा बंगाल विभाजन किया गया था, उसे रद्द कर दिया गया था। लेकिन बंगाल वास्तव में बहुत बड़ा क्षेत्र था, इसीलिए उड़ीसा, बिहार और असम जो हैं वो बंगाल से अलग कर दिए गए। दूसरा, दूसरा सेकंड वन जो है वो भारत की राजधानी जो है वो कलकत्ता से नई दिल्ली बनाई गई। अब आपके सामने प्रश्न ये उठता है, अभी मैंने ये कहा कि हर चीज़ का अपना कंसेप्ट है। बंगाल का विभाजन क्यों हुआ था इसका भी कंसेप्ट था, आज बंगाल विभाजन को रद्द किया गया उसका भी कंसेप्ट है। सेम ऐसे ही भारत की राजधानी कलकत्ता से नई दिल्ली क्यों बनाई गई उसका भी अपना एक कंसेप्ट है। देखो बेटा, आपसे कोई पूछे कि 1911 में भारत की राजधानी कलकत्ता से नई दिल्ली क्यों बनाई गई थी, तो उसका पहला कारण ये है कि जो ये बंगाल था वो ये आंदोलन का या राष्ट्रीय आंदोलन का गढ़ बन गया था। ये बंगाल जो है वो राष्ट्रीय आंदोलन का आंदोलन का केंद्र बन गया था। इसीलिए बेटा ये जो राजधानी थी कलकत्ता वो सुरक्षित नहीं थी, केंद्र बन गया था। इसलिए ये जो राजधानी थी कलकत्ता वो इसका केंद्र बन गया था। कभी भी इस राजधानी में बवाल होने के चांसेस थे, अंग्रेजों को बहुत ज़्यादा क्षति पहुंचने के चांस थे। इसीलिए पहला कारण तो ये कि इसे भारत की राजधानी नई दिल्ली बनाया गया, कलकत्ता से नई दिल्ली। दूसरा कारण और बड़ा कारण कि देखो बेटा, दिल्ली जो है वो भारत के एकदम केंद्र में स्थित है, लगभग केंद्र में है। दिल्ली भारत के लगभग केंद्र में है और यहाँ से हम कश्मीर, कन्याकुमारी, गुजरात और असम सारे क्षेत्रों पर शासन कर सकते हैं। यानी ये जो दिल्ली थी वो केंद्र में थी, इसीलिए और केंद्र में स्थित थी, इसलिए और अंग्रेजों ने अपनी राजधानी यहाँ दिल्ली बनाने का प्रयास किया। तीसरी बड़ी बात देखो बेटा, उस समय जिस समय 1911 की हम बात कर रहे हैं उस समय ऐसा लग रहा था कि बड़े लेवल पर कोई युद्ध हो सकता है।
और अंग्रेजों के पीछे पूरा यूरोप पड़ा हुआ था। और ये जो कलकत्ता है वो समुद्र के किनारे स्थित था, सागर के किनारे स्थित था, इसीलिए ये असुरक्षित था। इसीलिए इन्होंने अपनी राजधानी कलकत्ता से नई दिल्ली बनाई। दोबारा से सुनिएगा, कलकत्ता जो है समुद्र के किनारे स्थित था, कोई भी इसको हानि पहुंचा सकता था, इसीलिए इन्होंने अपनी राजधानी कलकत्ता से नई दिल्ली बनाई। और आखिरी कारण जो है वो दिल्ली एक ऐतिहासिक नगर था। दिल्ली एक हिस्टोरिकल सिटी थी जहां से मुगलों ने शासन किया था, जहां से मुगलों ने अपना शासन संचालन किया था। इसीलिए अंग्रेज भी चाहते थे कि भारत की राजधानी नई दिल्ली बने, ताकि ताकि भारत के लोगों में ये हमेशा दिल्ली के प्रति जो उनका अपनापन है, दिल्ली के प्रति उनकी जो श्रद्धा है, दिल्ली के प्रति उनका जो लगाव है, वो लगाव हमेशा इसी तरह बना रहे। इसीलिए बेटा भारत की राजधानी कलकत्ता से नई दिल्ली बनाई गई। बहुत आसान चीज़ है, बहुत इजी सा पॉइंट है, आप बस एक बार ध्यान से सुनिएगा, समझिएगा। दिल्ली दरबार आप सब जानते, हमारे देश में भी जितने राजा हुए वो सब लोग दरबार लगाते थे। राजा का प्रमुख कार्य होता है दरबार, और दरबार में जनता की बातों को सुनना, इशूज़ को सुनना, देश में क्या चल रहा है उन टॉपिक को सुनना, ये सारी चीज़ें। और मैं तो कहता हूँ आज भी दरबार लगता है जब हमारे देश के केंद्रीय कैबिनेट की मीटिंग होती है। और आप सब बाला की जानते हैं कि हफ्ते में दो बार केंद्रीय कैबिनेट की मीटिंग होना अनिवार्य है। तो वैसे ही दिल्ली दरबार 1911 में ब्रिटेन के सम्राट यानी हमारे देश के सम्राट भी जॉर्ज फिफ्थ और उनकी मैडम महारानी मैरी भारत यात्रा पर आए थे। उनके स्वागत के लिए भव्य दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया। इस दिल्ली दरबार में 12 दिसंबर 1911 को बंगाल विभाजन रद्द किया गया, लेकिन उड़ीसा, बिहार और असम इनको बंगाल से अलग कर दिया गया। भारत की राजधानी कलकत्ता से नई दिल्ली बनाई गई। नई दिल्ली क्यों बनाई गई उसके अपने कारण मैंने बताया आपको, क्योंकि बंगाल आंदोलन का केंद्र बन चुका था, दिल्ली केंद्र में स्थित थी, कलकत्ता समुद्र के किनारे स्थित था, इसलिए असुरक्षित शहर था। और चौथा मैंने आपको बताया कि ये जो दिल्ली है ये बेटा क्या है, भारत के दिल्ली जो है वो ऐतिहासिक नगर है। लोगों की श्रद्धा दिल्ली में थी, लोगों का लगाव दिल्ली के प्रति था और वही लगाव बना रहे, वही सब कुछ चलता रहे, इसलिए भारत की राजधानी कलकत्ता से नई दिल्ली बनाई गई। हालांकि मैं आपको यहाँ एक छोटी सी बात और बताऊंगा कि बेटा ये पहले शहर था दिल्ली, और इस दिल्ली के दक्षिण में यानी साउथ में एक नया शहर अंग्रेजों ने बसाया जिसे हम लोग कहते हैं नई दिल्ली।
और बेटा इस शहर को बसाने के लिए दो वास्तुकार यानी दो आर्किटेक्ट बुलाए गए, जिनमें एक था एडविन लुटियंस। लुटियंस ये बहुत फेमस नाम है बेटा, बहुत फेमस नाम है। और दूसरे हैं हर्बर्ट, हर्बर्ट बेकर। ये दो वास्तुकार जो हैं वो बुलाए गए। अच्छा, अब साहब ये जो एडविन, एडविन लुटियंस और हर्बर्ट बेकर, अब सुनिएगा मैं आपको बताता हूँ क्या घटना होती है। जरा एक चीज को और हम समझते हैं जब टॉपिक चलाए तो। क्या साहब बेटा आप इस बात को जान लीजिए कि दिल्ली में जो इंडिया गेट है, दिल्ली में जो अपना इंडिया गेट है, इंडिया गेट से लेकर के और राष्ट्रपति भवन तक, बेटा इंडिया गेट से राष्ट्रपति भवन तक ये जो साढ़े तीन किलोमीटर या तीन किलोमीटर का जो रास्ता है उसे हम लोग राजपथ के नाम से जानते हैं। ये राजपथ है और वास्तव में ही ये राजपथ है, यहीं से हमारे देश की सरकार चलती है बेटा। यहीं हमारे देश से राष्ट्रपति भवन है, हमारे देश का संसद भवन है, हमारे देश में जितने प्रमुख मंत्रालय हैं उनका हेड ऑफिस, रेल मंत्रालय का, विदेश मंत्रालय का, गृह मंत्रालय का, हर एक मुख्यालय, आपको विज्ञान भवन भी यहीं स्थित है। तो ये सब यहीं स्थित है। और बेटा इसको हम लोग देखिए दोबारा से सुनिए, इंडिया गेट से लेके राष्ट्रपति भवन तक जो ये रास्ता है, आप अगर दिल्ली गए हो कभी तो इसे हम लोग राजपथ के नाम से जानते हैं और यहीं से हमारे देश की सरकार चलती है। और यहीं सबसे पहले मैं राष्ट्रपति भवन आपको बताना चाहूँगा। ये पहले था वाइसराय भवन, ये पहले था वाइसराय भवन और इसमें रहने वाला पहला वाइसराय जो था वो था आपका लॉर्ड इरविन। और बेटा ये रायसीना हिल्स पर बना हुआ है लॉर्ड इरविन, और ये राष्ट्रपति भवन जो है रायसीना हिल्स पर बना हुआ है। दूसरी चीज इसी राजपथ पर जो सबसे महत्वपूर्ण है वो है सचिवालय। ये सेंट्रल सेक्रेटरिएट है जो दो भागों में बटा हुआ है, एक नॉर्थ ब्लॉक और एक साउथ ब्लॉक। सचिवालय, और सचिवालय में सचिवालय। ये यहाँ सभी प्रमुख, हमारे देश के जो प्रमुख आईएएस अधिकारी हैं वो सब आपको यहीं मिलेंगे। Secretariat, central secretariat, north block और साउथ ब्लॉक। बेटा इस सचिवालय को जिसने बनाया है वो है आपके हर्बर्ट बेकर। इन हर्बर्ट बेकर ने क्या किया, इसको डिजाइन किया। और तीसरी चीज इसी पे जो है राजपथ पे जो सबसे महत्वपूर्ण है वो है आपका पार्लियामेंट, संसद भवन। और इस संसद भवन को हर्बर्ट बेकर और लॉर्ड इरविन, सॉरी माफी चाहूँगा, हर्बर्ट बेकर और दूसरा एडविन लुटियंस, इन दोनों लोगों ने मिलकर इस पार्लियामेंट को डिजाइन किया है। आजकल क्या चल रहा है हम इस बात को देखते हैं। हमारे देश में सब कुछ अच्छा चल रहा था, पूरी दुनिया में सब कुछ अच्छा चल रहा था और हमारे देश की इकोनॉमी चार ट्रिलियन के साथ, चार ट्रिलियन यूएस डॉलर के साथ दुनिया की पांचवी बड़ी अर्थव्यवस्था थी। खैर जाने दीजिए, लेकिन बीच में आ गए कोरोना। इनकी वजह से इनसे पहले क्या चल रहा था कि हमारे देश की सरकार ने, देखो बेटा एक चीज़ और मैं आपको बता दूं, ये जो इन इंडिया गेट से और राष्ट्रपति भवन तक का एरिया है, इसको हम लोग central vista, V I S T A, vista area भी कहते हैं। कोई बात नहीं, अब कोरोना से पहले सरकार ने ये कहा था कि हम ना इंडिया गेट से लेके राष्ट्रपति भवन तक जो ये पूरा एरिया है इसको हम दोबारा से रिस्ट्रक्चर करेंगे, सब कुछ तोड़वाया जाएगा, नया नया बनेगा, संसद भवन भी नया बनेगा, विज्ञान भवन को भी शिफ्ट किया जाएगा, एक दो म्यूजियम बनवाए जाएंगे। तो उसको हम लोग सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के नाम से जानते हैं। कभी आपसे कोई पूछे कि सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट क्या है, तो आप ऐसे बताएंगे कि सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट जो है नया संसद भवन, सचिवालय, इन सब के पुनर्निर्माण से संबंधित है। और इसके लिए सरकार ने बीस हजार करोड़ रुपए रखे हैं। ये अमाउंट एकदम याद कर लीजिएगा, सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के लिए बीस हजार करोड़ रुपए रखे गए हैं। हालांकि हमारे देश में विपक्षी पार्टियां ये मांग कर रही हैं कि कोरोना को देखते हुए सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट पर रोक लगा देनी चाहिए। अब वो सरकार देखे क्या करती है। यहाँ मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि ये जो इंडिया गेट है बेटा, ये नई दिल्ली में, आप सब बालक जानते हैं, ये नई दिल्ली में स्थित है। और ये बेटा इंडिया गेट जो है वो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर यानी प्रथम विश्व युद्ध के समय तथा प्रथम विश्व युद्ध के समय तथा अफगान युद्ध के समय जो भारतीय शहीद हुए थे उनकी याद में ये इंडिया गेट बनवाया गया था।
इंडिया गेट जो नई दिल्ली में स्थित है, वो प्रथम विश्व युद्ध या अफगान युद्ध के समय जो भारतीय शहीद हुए थे उनकी याद में बनवाया गया था। और इसी इंडिया गेट के पास अमर जवान ज्योति स्थित है और यहीं अमर जवान ज्योति पर ही एक दिया शहीदों की याद में हमेशा जलता रहता है। खैर, इसको आगे देखते हैं, लेकिन मैं यहाँ आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि हमेशा याद रखना, ये इंडिया गेट जो है वो नई दिल्ली में स्थित है। इंडिया गेट नई दिल्ली में स्थित है और इस इंडिया गेट को एडविन लुटियंस ने डिज़ाइन किया है। और इस इंडिया गेट की जो ऊंचाई है, ये जो इंडिया गेट की ऊंचाई है वो है 42 मीटर, वो है 42 मीटर। लेकिन अब हम बात कर रहे हैं gateway of India, gateway of India. बेटा ये जो गेटवे ऑफ इंडिया है ये मुंबई में स्थित है। और ये क्यों बनवाया गया था? जैसे इंडिया गेट जो है वो इंडिया गेट जो है वो प्रथम विश्व युद्ध के दौरान और अफगान युद्ध के दौरान जो भारतीय शहीद हुए थे उनकी याद में बनवाया गया था। वैसे ही ये गेटवे ऑफ इंडिया जो मुंबई में है, जिसकी ऊंचाई जो है वो 26 मीटर है, 26 मीटर है। और इसको बेटा इसको बनवाया गया था जो ये महा जो ये सम्राट जो सम्राट जॉर्ज फिफ्थ हैं, जॉर्ज फिफ्थ और उनकी महारानी मैरी, इनकी इस यात्रा की याद में ये गेटवे ऑफ इंडिया बनवाया गया था। दोबारा से सुनिएगा, कोई आपसे पूछे कि ये गेटवे ऑफ इंडिया क्यों मन क्यों बनवाया गया, तो गेटवे ऑफ इंडिया मुंबई में स्थित है और ये ब्रिटेन के सम्राट जॉर्ज फिफ्थ और महारानी मैरी की महारानी मैरी की याद में जो है वो बनवाया गया था। और जैसे हमने यहाँ पढ़ा कि इंडिया गेट की ऊंचाई 42 मीटर है, वैसे ही इसकी ऊंचाई जो है मैं आपको बता दूं 26 मीटर है। और जैसे इसे एडविन लुटियंस ने बनाया है, एडविन लुटियंस ने डिजाइन किया है, वैसे ही इसे जॉर्ज वीटेट ने डिजाइन किया है, जॉर्ज वीटेट ने डिजाइन किया है गेटवे ऑफ इंडिया को। I think आपको सारी बातें समझ में आ गई होंगी, लेकिन एक चीज़ मैं आपको फिर से बताना चाहूँगा, सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट। बेटा इंडिया गेट से राष्ट्रपति भवन तक राजपथ है, यही हमारे देश का सचिवालय है, यही हमारे देश की संसद भवन है, यहीं से हमारे देश की सरकार चलती है।
और इसको रिस्ट्रक्चर, इसके पुनर्निर्माण से संबंधित है सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट। बीस हजार करोड़ रुपए का ये प्रोजेक्ट है जिसके द्वारा यहाँ पुनर्निर्माण किया जाएगा। हम अपने टॉपिक पे आ जाते हैं। राष्ट्रपति भवन को वायसराय भवन के नाम से जाना जाता है और यहाँ रहने वाला पहला वायसराय जो है वो आपका लॉर्ड इरविन था। लॉर्ड इरविन के द्वारा ही दिल्ली शहर का उद्घाटन किया गया था। तेरह फरवरी 1931 को नई दिल्ली का उद्घाटन तेरह फरवरी 1931 को वाइसराय लॉर्ड इरविन के द्वारा किया गया था। तो ये सारी चीज़ें आपके समझ में आ गई होंगी, लेकिन अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। आगे क्या बढ़ते हैं, हम लोग देखते हैं ये बड़ी कुछ दर्दनाक तस्वीरें हमारे सामने प्रस्तुत हो जाती हैं। कैसी तस्वीरें प्रस्तुत हो जाती हैं? जब हमारे देश में या पूरी दुनिया में इस तरह का संकट फैला हुआ है तो कुछ लोग जो है कभी-कभी दिखता है कि वो पार्टी कर रहे हैं या कहीं ऐसा पैसा खर्चा कर रहे हैं, जबकि पैसे की इतनी ज़्यादा ज़रूरत आज हमारे देश में आम जनता को है। मैं आपको बता रहा हूँ, एक बार एक राजनीतिक पार्टी जो है बुंदेलखंड में सूखा पड़ा हुआ था और इटावा में एक पार्टी जो है राजनीतिक दल वो पार्टी मना रहा था। गलत बातें हैं, जब हमारे देश में पूरी टेंशन चल रहा है, जब लोग भूख से तड़प रहे हैं, आप पैसा खर्चा कर रहे हैं। सेम ऐसे ही हुआ जिस समय हमारे देश में जॉर्ज फिफ्थ और महारानी मैरी भारत यात्रा पे आए थे और इनके स्वागत में हमारे देश के वायसराय लॉर्ड हार्डिंग ने करोड़ों रुपया खर्च कर दिए, तब बेटा हमारे देश में अकाल फैला हुआ था, करोड़ों करोड़ों लोग भूख से मर रहे थे, तड़प रहे थे। और उसी समय हमारे देश के वायसराय लॉर्ड हार्डिंग ने इनके स्वागत में करोड़ों रुपया खर्च कर दिया, अरबों रुपया खर्च कर दिया। हालाँकि हमारे देश में कुछ लोग हैं जो डोनाल्ड ट्रंप की यात्रा की तुलना इसी से करते हैं, लेकिन मेरा अपना इसमें कोई मत नहीं है, जो समाज कह रहा है वही मैं यहाँ आपको बता रहा हूँ। तो मैं आपको समझा रहा था कि इनकी यात्रा पर करोड़ों रुपया खर्च किया गया। इसीलिए हमारे देश में चार क्रांतिकारी, जिनमें और ये चारों गरम दल के नेता थे, जिनमें थे सबसे पहले रास बिहारी बोस। रास बिहारी बोस। एक तो आप ये बात समझ लें, बहुत अच्छे से जान लें ताकि कभी गलत ना हो कि रास बिहारी बोस और रास बिहारी घोष ये दोनों अलग-अलग नेता हैं। रास बिहारी घोष वो हैं जो नरम दल के नेता हैं और जो सूरत अधिवेशन के अध्यक्ष थे। इन्हीं के कारण सूरत अधिवेशन में बवाल हुआ था।
आप लोगों को पता है, मैं दोबारा रिपीट करना नहीं चाहूँगा कि रास बिहारी घोष <coughs> नरम दल के नेता कह रहे थे रास बिहारी बोस अध्यक्ष बनेंगे, गरम दल के नेता कह रहे थे ना लाला लाजपत राय बनेंगे। बस इसी बात पर दोनों में मार हो गई। ये तत्कालीन कारण था उसका। तो ये चार नेता थे, एक थे रास बिहारी बोस, दूसरे थे बलराज, बलराज, <clears throat> तीसरे थे हरवंश, हरवंश, रास बिहारी घोष, बलराज, हरवंश और चौथे थे अमीन चंद। दोबारा से सुनिएगा, <clears throat> हम लोग डिस्कशन कर रहे थे इस टॉपिक पे कि हमारे देश में जिस समय इनका ब्रिटेन के सम्राट जॉर्ज फिफ्थ और महारानी मैरी का स्वागत किया जा रहा था, तब पूरे देश में अकाल पड़ा हुआ था, भयंकर वाला अकाल पड़ा हुआ था और इनके स्वागत पर करोड़ों रुपया खर्च कर दिया गया। इसीलिए चार क्रांतिकारियों ने 22 दिसंबर 1912 को, 22 दिसंबर 1912 को बेटा जब ये लॉर्ड हार्डिंग जो है दिल्ली आया, जब ये लॉर्ड हार्डिंग जो है वो दिल्ली आया और ये अपने हाथी पर बैठ के, हाथी पर बैठ के चांदनी चौक से गुजर रहा था, चांदनी चौक से गुजर रहा था, तब इन चारों क्रांतिकारियों ने इस पर बम फेंका। तब इस, तब इस पर चारों क्रांतिकारियों ने रास बिहारी बोस, बलराज, हरवंश और अमीन चंद ने 22 दिसंबर 1912 को लॉर्ड हार्डिंग पर बम फेंका। कहाँ? चांदनी चौक पर। लेकिन ये लॉर्ड हार्डिंग जो है वो बाल-बाल बच गया। उसके बाद ये रास बिहारी बोस जो हैं वो जापान चले गए और वहीं से इन्होंने रेवोल्यूशन करना प्रारंभ किया। बलराज और हरवंश को आजीवन कारावास हुआ। आजीवन कारावास मतलब लाइफ टाइम जेल, आपको जिंदगी भर जेल में रहना। और अमीन चंद को फांसी की सजा हुई। बेटा इस घटना को हम लोग दिल्ली षड्यंत्र केस, दिल्ली षड्यंत्र, षड्यंत्र केस के नाम से जाना जाता है। दोबारा से हम लोग पढ़ेंगे, दोबारा से समझेंगे दिल्ली षड्यंत्र केस क्या है। 22 दिसंबर 1912 को लॉर्ड हार्डिंग जब हाथी पर बैठकर दिल्ली आया और चांदनी चौक पर वो जा रहा था, तब चार क्रांतिकारी रास बिहारी घोष, बलराज, हरवंश और अमीन चंद ने उस पर बम फेंका। बम फेंकने का कारण ये था कि जिस समय वो दिल्ली दरबार में करोड़ों रुपए खर्च कर रहा था, उस समय भारत में जनता अकाल से त्रस्त थी और जब उन्होंने बम फेंका ये बच गया और इसके बाद रास बिहारी घोष जापान, रास बिहारी बोस जापान चले गए, बलराज हरवंश को आजीवन कारावास हुआ और अमीन चंद को फांसी की सज़ा दे दी गई। इसके साथ ही हमारा ये टॉपिक कौन-कौन सा, एक तो दिल्ली दरबार, दूसरा दिल्ली षड्यंत्र केस, दोनों समाप्त हो गए। और इसी बीच में मैंने आपको थोड़ा सा सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट भी समझाने का प्रयास किया। चलिए अब देखते हैं हम लोग अगला टॉपिक। ये सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट जो है वो करंट अफेयर की चीज़ है, पहली चीज़ फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको बता दूं। दूसरी चीज़ आप ये जान लीजिए, मुझसे बहुत सारे बच्चे, मैं दो तीन बातें आपसे थोड़ा सा डिस्कशन करना चाहूँगा। बहुत सारे बच्चे मुझसे पूछते हैं सर करंट अफेयर के लिए कोई किताब बता दीजिए, सर करंट अफेयर के लिए हमें क्या करना चाहिए वो ये बता दीजिए। बेटा मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगा कि करंट अफेयर पढ़ना है आपको, अपना करंट अफेयर सही करना है तो आप सिर्फ और सिर्फ न्यूज़पेपर पढ़िए, और न्यूज़पेपर भी फ़ोन पे ना पढ़िए, बिल्कुल ना पढ़िए, अपने घर न्यूज़पेपर मंगाइए। आप दैनिक जागरण पढ़ सकते हैं, हिंदुस्तान पढ़ सकते हैं, जो आपको अच्छा लगता है वो न्यूज़पेपर आप पढ़िएगा, उससे नोट्स बनाइएगा। अगर आप इस चक्कर में रहेंगे कि कोई हमें समझा दे तब हम कर लें, तो आप गलत जा रहे हैं। उसका कारण ये है कि आजकल आप यूट्यूब पे डाल दीजिए करंट अफेयर, लाखों साइड है, लाखों लाखों लाख जो है वो आपको वीडियो मिल जाएंगी। बस मास्टर साहब क्या है, जो आ, प्रमुख प्रमुख खबरें हैं उनको कट कॉपी का पेस्ट करके अपना लगा लेते, पढ़ते रहते, आप भी पढ़ते रहते, ख़त्म, भूल जाते। इससे अच्छा न्यूज़पेपर पढ़िए, उसको अंडरलाइन करिए, उसको अपनी कॉपी में लिखिए, अपने नोट्स खुद बनाइए और बना के, जैसे बहुत सारे बच्चे हैं मुझे भेजते हैं, आप भी मुझे भेजिए, देख लेंगे हम भी, अच्छा सा बनेगा तो हम, हम भी शेयर करेंगे उसको अपने टेलीग्राम चैनल पे। चलिए अब हम लोग अपना अगला टॉपिक स्टार्ट करते हैं इस दिल्ली दरबार के बाद। दिल्ली दरबार के बाद अगला टॉपिक है हमारा लखनऊ अधिवेशन, लखनऊ सेशन। किसका लखनऊ अधिवेशन मैं बताता हूं। लखनऊ अधिवेशन या लखनऊ सेशन 1916। देखिए बाइलक कह सकते हैं ऐसा कि ऐसा रहा हो कुछ। 1916 में मुस्लिम लीग और कांग्रेस, 1916 में मुस्लिम लीग और कांग्रेस दोनों का ही अधिवेशन जो है वो लखनऊ में हुआ था। 1916 में कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों का ही अधिवेशन जो है वो लखनऊ में हुआ था। और आप सभी बच्चे जानते हैं कि इस अधिवेशन के, कांग्रेस अधिवेशन के जो अध्यक्ष थे वो थे अंबिका, अंबिका चरण मजूमदार। मैं देखता हूँ बहुत सारे बालक जो हैं, मैं क्वेश्चन लिखता हूँ वहीं पहले ही आंसर देना शुरू कर देते हैं, हैं? जैसे मैंने लखनऊ अधिवेशन बोला, बहुत सारे बालक जो है अंबिका चरण मजूमदार लिखना प्रारंभ कर दिए, तो बहुत अच्छी बात है, वेरी गुड, शाबाश, ऐसे ही करते रहिएगा। तो अंबिका चरण मजूमदार इसके अध्यक्ष थे और इस अधिवेशन में बेटा दो काम हुए लखनऊ अधिवेशन में। पहला काम क्या हुआ, वो कांग्रेस का एकीकरण। मैं यहाँ लिख देता हूँ ऐसे, थोड़ा सा आप ध्यान दीजिएगा, कांग्रेस का, कांग्रेस का एकीकरण, यानी जो गरम दल है और नरम दल है वो दोबारा से एक हो गए। और दूसरा इसमें क्या हुआ, वो है साहब आपका कांग्रेस और मुस्लिम लीग, मुस्लिम लीग के बीच एक समझौता हुआ, जिसे हम लोग लखनऊ समझौते के नाम से, लखनऊ समझौते के नाम से जानते हैं। अच्छा, कांग्रेस के एकीकरण की बात सुनिएगा, कांग्रेस के एकीकरण की बात सुनिएगा। इसके क्या कारण थे कि कांग्रेस दोबारा से एक हो गई, तो सुनिएगा जरा। सबसे पहले यहाँ हम चार नेताओं के नाम आपसे मैं शेयर करना चाहूँगा। पहले थे गोपाल कृष्ण गोखले, गोखले। दूसरे थे फिरोज शाह मेहता, फिरोज शाह मेहता। तीसरे थे अरविंद घोष, अरविंद, अरविंद घोष। चौथा, चौथे नेता जो थे आपके वो थे लाला लाजपत राय। ये जो आप देख रहे हैं गोपाल कृष्ण गोखले और फिरोज शाह मेहता, ये दोनों ही जो है वो नरम दल के नेता थे और बहुत ही नरम दल के नेता थे। ये मतलब कुछ भी ऐसा नहीं सुन सकते थे जो अंग्रेज सरकार के खिलाफ हो या जो संविधान के खिलाफ हो, सरकार के खिलाफ नहीं, जो संविधान के खिलाफ हो। अच्छा, ये गोपाल कृष्ण गोखले साहब की डेथ जो है वो फरवरी 1916 में हो जाती है। फरवरी 1915 में, माफ़ी चाहूँगा, फरवरी 1915 में गोपाल कृष्ण गोखले की मृत्यु हो जाती है। और फिरोज शाह मेहता की मृत्यु जो है वो नवंबर 1915 में हो जाती है। नवंबर 1915 में जो है वो फिरोज शाह मेहता की डेथ हो जाती है। यानी नरम दल में थोड़ा सा नरम दल का जो विचारधारा थी वो थोड़ी कम हुई।
अरविंद घोष जो हैं वो ये ये गरम दल के नेता थे और लाला लाजपत राय भी गरम दल के नेता थे। ये राजनीति से संन्यास ले लेते हैं और कहाँ चले जाते हैं? पांडिचेरी। और पांडिचेरी में ओरोविले आश्रम की स्थापना करते हैं। ओरोविले आश्रम की स्थापना करते हैं और संन्यास ले लेते हैं। लाला लाजपत राय जो है वो कुछ समय के लिए अमेरिका चले जाते हैं। लाला लाजपत राय जो हैं वो कुछ समय के लिए अमेरिका चले जाते हैं। यानी नरम दल के नेताओं में इन दो नेताओं की मृत्यु हो जाती है और गरम दल के ये नेता जो हैं वो चले जाते हैं। ये राजनीति छोड़ के चले जाते हैं, ये अमेरिका चले जाते हैं। अच्छा, फिर उसके बाद इसकी वजह से नरम दल थोड़ा कमज़ोर हुआ, जो विचारधारा थी वो कम हुई, और ये गरम दल वाले चले गए, इनमें भी विचारधारा थोड़ी कम हुई। अच्छा, इसीलिए आपस में दोनों मिलना चाहते थे। एक चीज़। दूसरी चीज़ जो है, पांचवी चीज़ जो है वो बाल गंगाधर तिलक। बाल गंगाधर तिलक साहब जो हैं, आप सब बालक अब तो समझ गए होंगे कि 1908 में इन्हें 6 साल की जेल हुई थी और 1914 तक ये मांडली जेल में बंद थे। ये बाल गंगाधर तिलक जो हैं 1914 में रिहा होके आ गए थे और इन्होंने ये कहा था कि नरम दल गरम दल अकेले अलग-अलग रह के कुछ नहीं कर सकते, इसलिए मिलना बहुत ज़रूरी है। फिर एक और बीच में आती हैं, वो है आपकी एनी बेसेंट। एनी बेसेंट ने कांग्रेस के संविधान में, जो कांग्रेस का संविधान था उसमें थोड़ा बदलाव करवाया। इन्होंने कांग्रेस के संविधान में बदलाव करवाया, संविधान में बदलाव करवाया, बदलाव करवाया, जिससे क्या होता था, कांग्रेस के नेता जो हैं वो इनसे जुड़ सकते थे, कांग्रेस के गर्म दल के नेता जो हैं वो कांग्रेस में शामिल हो सकते थे। ये तो मैंने कारण बताए। अच्छा, उसके बाद एक प्रमुख कारण था, नरम दल के जो नेता थे वो संवैधानिक बातों को मानते थे, इसीलिए भारतीय युवा इनसे जुड़ना नहीं चाहते थे, क्योंकि इनका प्रोसेस बहुत लंबा था। एप्लीकेशन लिखो, फिर सरकार के पास जाओ और कहो सरकार प्लीज़ मान जाओ, फिर जाओ सरकार के पास, शिष्टमंडल भेजो सरकार के पास, अपना जो है मांग पत्र दो सरकार को, और सरकार है कि मान ही नहीं रही है। अच्छा, इसीलिए युवा इनमें इंटरेस्ट नहीं लेते थे। दूसरी चीज़, गरम दल वाले जो थे उनके साथ क्या था, उन वो आंदोलन करते थे, लोगों को मार दिया करते थे, इसीलिए पुलिस गरम दल के नेताओं को उठा के जेल में बंद कर देती थी। इसीलिए भारत में परिवार के सदस्य ये चाहते थे कि उनके युवा सदस्य जो हैं वो गरम दल के साथ न मिलें, इसलिए बेटा गरम दल और नरम दल अलग-अलग थे। लेकिन अब इस चीज़ को महसूस किया गया कि नहीं भैया, दोनों को एक किया जाए, और फिर दोबारा से लखनऊ में दोनों एक हो गए, और ये कांग्रेस का एकीकरण 1916 में लखनऊ में होता है। अच्छा, फिर अब इधर आ जाते हैं कांग्रेस और मुस्लिम लीग, इन दोनों के बीच में एक एग्रीमेंट हुआ जिसे लखनऊ समझौता कहा जाता है। इसका कारण क्या था तो सुनिए। सबसे पहले 1912 में ये सभी मुस्लिम नेता नेता जो हैं वो वाइसराय के पास गए, लॉर्ड हार्डिंग के पास गए कि साहब जो ये अलीगढ़ कॉलेज है, ये जो अलीगढ़ कॉलेज है, आप ना प्लीज़ इस अलीगढ़ कॉलेज को जो है अलीगढ़ यूनिवर्सिटी बना दीजिए, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का दर्जा दे दीजिए। वाइसराय ने कहा नहीं हो सकता, बिल्कुल नहीं हो सकता। मुस्लिम नेताओं को बड़ी ठेस पहुंची कि यार हम तो राजभक्त हैं इनके, हैं। आप सबको याद होगा हमने मुस्लिम लीग में ऐसा डिस्कशन किया था कि उन्होंने किन्होंने जो मुस्लिम लीग के पहले अध्यक्ष थे बाकर उल मुल्क मुश्ताक हुसैन खां, उन्होंने अलीगढ़ विश्वविद्यालय के विद्यार्थियों को क्या संदेश दिया था कि अच्छा यही होगा कि मुस्लिम अपने, मुसलमान अपने आप को अंग्रेजों की ऐसी फौज समझें जो ब्रिटिश सत्ता के लिए खून भी दे, जान भी दे, बलिदान भी दे, हैं। ऐसा वाला स्टेटमेंट दे रहे हैं, हम अपने युवाओं को ये समझा रहे हैं। और इन्होंने सिर्फ हमारी इतनी सी मांग कि अलीगढ़ कॉलेज को अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय में परिवर्तित किया जाए, इतनी सी मांग को ठुकरा दिया। भैया ये कांग्रेस किसी के सगे नहीं है। बंगाल में देखो सिराजुद्दौला से लेके आज तक ये लोग ऐसे ही करते आए। तो मुस्लिमों में अंग्रेजों के खिलाफ एक असंतोष था। दूसरा कारण क्या था सुनिएगा, बंगाल विभाजन रद्द कर दिया गया। बंगाल विभाजन, विभाजन रद्द कर दिया गया। मतलब क्या इस बात का, बंगाल विभाजन होने की वजह से जो पूर्वी बंगाल था, जो मुस्लिमों वाला बंगाल था, उसमें ढेर सारे रियायतें मिल रही थी, खूब सारी सुविधाएं मिल रही थी, पैसा भी मिल रहा था। और अंग्रेजों ने क्या किया, बंगाल विभाजन को रद्द कर दिया। तो इससे भी मुस्लिम वर्ग जो है वो अंग्रेजों से क्या था, नाराज था। अच्छा, फिर और क्या हुआ, कांग्रेस के कुछ मुस्लिम, मुस्लिम लीग के कुछ नेता जो हैं वो कांग्रेस की विचारधारा से प्रभावित थे। कांग्रेस मुस्लिम लीग के कुछ नेता ऐसे थे जो कांग्रेस की विचारधारा को मानते थे कि नहीं भैया कांग्रेस जो कर रही है वो सही कर रही है। ऐसे नेताओं का एक आंदोलन चला था जिसे हम लोग अहरार आंदोलन कहते हैं। बेटा ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अहरार आंदोलन, ध्यान रखना आप लोग हमेशा। इस अहरार आंदोलन के अंतर्गत ये व्यवस्था थी। आपसे आपसे कोई पूछे या इंटरव्यू में कभी पूछा जाए कि अहरार आंदोलन क्या था, तो ऐसे ही बताइएगा कि सर मुस्लिम लीग के कुछ नेता जैसे आपके मौलाना अबुल कलाम आज़ाद साहब हो गए, जैसे कि हकीम अजमल खां हो गए, जैसे हसन इमाम हो गए, जैसे मोहम्मद अली जिन्ना हो गए। दोबारा सुनिएगा, मोहम्मद अली जिन्ना हो गए, हसन इमाम हो गए, हकीम अफजल खां हो गए, अजमल खां और जैसे आपके जो हैं वो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद हो गए, ये सभी ऐसे नेता थे जो कांग्रेस की विचारधारा से प्रभावित थे। तो उन्होंने एक आंदोलन शुरू किया था जिसे अहरार आंदोलन कहा जाता है। ये सब कारण थे जिसकी वजह से मुस्लिम लीग भी कांग्रेस की तरफ अट्रैक्ट हुई। और बेटा इन्होंने यहाँ लखनऊ अधिवेशन में एक बड़ा काम हुआ। क्या बड़ा काम हुआ कि 1909 में जो आपका क्या आया था, पृथक निर्वाचन प्रणाली आई थी, सेपरेट इलेक्शन सिस्टम आया था, जिसका प्रारंभ में कांग्रेस ने विरोध किया था, जिसका प्रारंभ में कांग्रेस ने विरोध किया था, आज इसे कांग्रेस ने स्वीकार कर लिया। और आज इसे अंग्रेज इसे कांग्रेस ने स्वीकार कर लिया, जिसे हम लोग लखनऊ समझौते के नाम से, लखनऊ समझौते के नाम से जानते हैं। दोबारा सुनिएगा, लखनऊ समझौता क्या था। लखनऊ समझौते के द्वारा कांग्रेस ने मुस्लिम लीग के पृथक, कांग्रेस ने मुस्लिम लीग के पृथक निर्वाचन की प्रणाली की मांग को स्वीकार कर लिया और इसे ही लखनऊ समझौते के नाम से जाना जाता है। तो ये था आपका लखनऊ अधिवेशन 1916, जिसमें बेटा कांग्रेस का एकीकरण हुआ और कांग्रेस और मुस्लिम लीग भी जो है इन दोनों के बीच भी एक समझौता हुआ, जिसे लखनऊ समझौते के नाम से हम लोग जानते हैं। चलिए अब आज का हम लोग आखिरी टॉपिक डिस्कशन करते हैं। अगली क्लास में हम गांधी जी को पढ़ेंगे, गांधी जी के बेसिक जीवन, बेसिक थ्योरी को पढ़ेंगे। और पढ़ना जरूरी है क्योंकि गांधी जी हमारे देश के राष्ट्रपिता हैं। अब हम जो है बहुत अच्छी नॉलेज अपने साथ लेके चल रहे हैं, लेकिन हमें ये भी नहीं पता कि हमारे देश के राष्ट्रपिता कौन सी घटना थी जिसकी वजह से उन्होंने अंग्रेज़ों के खिलाफ संकल्प, संकल्प लिया कि मैं आपको अपने देश से निकाल करके ही दम लूँगा। ऐसी कौन सी चीज़ें थीं जो एक वकील क्या किया, एक वकील जो है वो आंदोलनकारी बन गया। चलिए अब आइए आज का टॉपिक देखते हैं, आई I mean mean, अगला टॉपिक देखते हैं। अगला टॉपिक है होम रूल लीग मूवमेंट आंदोलन, होम रूल लीग आंदोलन। देखिए सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि होम रूल लीग आंदोलन का उद्देश्य था स्वशासन की प्राप्ति।
प्राप्ति। दूसरा उद्देश्य इसका, दूसरी चीज जो आपको इसमें याद रखनी है, दुनिया में सबसे पहले, दुनिया में सबसे पहले ये जो आंदोलन है, होम रूल लीग वाला आंदोलन जो है, वो आयरलैंड के नेता, आयरलैंड के नेता, नेता रेडमंड ने प्रारंभ किया था। रेडमंड ने स्टार्ट किया था या रेडमंड ने प्रारंभ किया था। होम रूल लीग आंदोलन, होम रूल लीग शब्द, होम रूल लीग जो है उसका उद्देश्य था स्वशासन की प्राप्ति, और दुनिया में सबसे पहले ये आयरलैंड के नेता रेडमंड ने स्टार्ट किया था। अब देखो दो शब्द हैं, एक है होम और दूसरा है रूल। बेटा आप सब बालक जानते हैं होम जो शब्द है उसका अर्थ होता है घर, होम जो शब्द है उसका अर्थ होता है घर, और रूल का मतलब होता है शासन। शासन भी नहीं तो हम इसे मान सकते हैं नियम, यानी घर के नियम। और घर में नियम कौन बनाता है? आप बताइए, हमारा घर है तो नियम कौन बनाएगा? हम हम अपने पड़ोसी के नियम तो नहीं मानेंगे ना, हम सरकार के नियम भी नहीं मानेंगे ना। हमारा घर है, हम कैसे रहेंगे, हम कैसे नियम बनाएंगे? यही स्वशासन है बेटा। होम रूल लीग ये कहती है, होम का मतलब होता है घर और रूल का मतलब होता है नियम, घर के नियम। और घर में नियम घर के लोग ही बनाते हैं, कोई बाहर वाला जो है वो घर के नियम नहीं बना सकता है। ऐसे ही सेम ऐसे ही होम रूल लीग का उद्देश्य था कि भारत के अंतर्गत भारत के शासन के लिए भारत के लोग ही क्या करेंगे, नियम बनाएंगे। इसीलिए होम रूल लीग आंदोलन प्रारंभ किया गया था। होम रूल लीग का उद्देश्य था कि भारत में स्वशासन मतलब अपने शासन की प्राप्ति की जाए, ऐसा भारत में ऐसा करने के लिए होम रूल लीग आंदोलन प्रारंभ हुआ। और दुनिया में सबसे पहले आयरलैंड के नेता रेडमंड ने जो है वो होम रूल लीग आंदोलन प्रारंभ किया था। यहाँ मैं आपको एक चीज़ समझाना चाहूँगा, हमारे देश में <clears throat> हमारे देश में दो होम रूल लीग बने थे। हमारे देश में दो होम रूल लीग बने थे। पहला जो लीग था उसका नाम था तिलक का लीग, यानी एक बाल गंगाधर तिलक ने, बाल गंगाधर तिलक और एनी बेसेंट ने, इन दो लोगों ने लीग बनाया था। तो पहला था, हम लोग डिस्कशन करेंगे इधर तिलक का लीग, तिलक का लीग, और दूसरा इधर डिस्कशन करेंगे हम लोग एनी बेसेंट का लीग, बेसेंट, एनी बेसेंट का लीग, तिलक का लीग और एनी बेसेंट का लीग। सबसे पहली चीज मैं आपको बता दूं, तिलक के लीग और एनी बेसेंट के लीग में पहली चीज़ फर्स्ट ऑफ ऑल आप ये जान लीजिएगा कि <clears throat> Annie Besant ने एक स्टेटमेंट दिया था, और स्टेटमेंट क्या दिया था, उन्होंने कहा था, ये बात कही थी कि तिलक के कुछ लोग मुझे पसंद नहीं करते हैं, तिलक के कुछ लोग मुझे पसंद नहीं करते हैं, और मेरे कुछ लोग तिलक को पसंद नहीं करते हैं, और मेरे कुछ लोग तिलक को पसंद नहीं करते हैं, लेकिन व्यक्तिगत तौर पर, व्यक्तिगत तौर पर मतलब पर्सनली, व्यक्तिगत तौर पर हमारे बीच में कोई मतभेद नहीं है। मतभेद इतना है कि कुछ मेरे लोग हैं जो तिलक को पसंद नहीं करते और तिलक के कुछ लोग हैं जो मुझे पसंद नहीं करते, लेकिन व्यक्तिगत तौर पे हम दोनों में कोई भेदभाव नहीं है, बढ़िया है मामला। अच्छा, अब सुनिएगा, जो तिलक का लीग था बेटा, जो बाल गंगाधर तिलक का लीग था, उसकी स्थापना 28 अप्रैल, उसकी स्थापना 28 अप्रैल 1916 को की गई, जबकि एनी बेसेंट का जो लीग था उसकी स्थापना 1 सितंबर 1916 को की गई। पहली चीज। दूसरी चीज, इसके जो अध्यक्ष थे, तिलक वाले लीग के जो अध्यक्ष थे वो थे आपके जोसेफ, इसके अध्यक्ष जो थे वो थे आपके जोसेफ बटिस्टा या बटिस्टा, ये इसके अध्यक्ष थे। जबकि एनी बेसेंट वाला जो लीग था इसकी अध्यक्ष खुद जो है वो एनी बेसेंट थी, इसकी अध्यक्ष जो है वो खुद एनी बेसेंट थी। अच्छा, <clears throat> इसका हेड ऑफिस जो है तिलक वाले का ये था पूना, और इसका हेड ऑफिस जो है वो था अडियार, और अडियार मतलब आजकल कह सकते हैं हम लोग मद्रास या चेन्नई, ठीक है। अच्छा, इसका जो प्रसार क्षेत्र था वो था आपका महाराष्ट्र, और महाराष्ट्र में भी मुंबई को छोड़कर, मुंबई को छोड़कर, ये जो छोड़कर, दोबारा सुनो, तिलक का जो लीग था उसका प्रसार क्षेत्र था महाराष्ट्र, महाराष्ट्र में मुंबई को छोड़कर, पूरा महाराष्ट्र पर इनका कब वो प्रसार क्षेत्र नहीं था, मुंबई को छोड़ करके। इसके साथ साथ आपका कर्नाटक हो गया, आपका कर्नाटक हो गया, आपका मध्य प्रांत हो गया, मध्य प्रांत हो गया, और आपका बरार हो गया।
इस क्षेत्र में तिलक का लीग फैला हुआ था। आप नोट करते चले साथ साथ, इसमें तिलक का लीग जो है वो महाराष्ट्र, मुंबई को छोड़कर कर्नाटक, मध्य प्रांत और बरार, इन क्षेत्रों में जो है वो इनका तिलक का लीग फैला हुआ था। जबकि एनी बेसेंट का लीग कहाँ फैला हुआ था? एनी बेसेंट का लीग जो है वो पूरे देश में फैला था, बस पूरे देश में फैला था, बस तिलक के क्षेत्र को छोड़कर, बस तिलक के क्षेत्र को छोड़कर, तिलक के क्षेत्र को छोड़कर, बस ऐसा। अच्छा, फिर सुनिएगा शानदार सी अगली क्वेश्चन जो है, अच्छा सा क्वेश्चन है बेटा। ये जो है तिलक ने अपने लीग के लिए, या कह सकते हैं इन्होंने दो समाचार पत्र निकाले थे। एक का नाम था मराठा, दूसरे का नाम था केसरी। मराठा जो है वो इंग्लिश भाषा में लिखा हुआ था और केसरी जो है वो मराठी भाषा में लिखा था। दोबारा सुनो, इन्होंने केसरी और मराठा दो समाचार पत्र निकाले थे। मराठा इंग्लिश में था और ये जो है दैनिक था, मतलब डेली आता था, और ये जो है साप्ताहिक, साप्ताहिक मतलब वीकली, मतलब हफ्ते में एक बार आता था। इस तरह से ये जो है चलता था। दूसरी चीज आप ये जान लीजिए, तिलक का जो लीग था वो एक तरह से एक क्षेत्रीय पार्ट, क्षेत्रीय दल था। क्षेत्रीय दल जैसे हमारे देश में समाजवादी पार्टी है या ममता बनर्जी की पार्टी है, ये क्षेत्रीय दल था, पहली चीज आप जान लीजिए। जबकि ये वाला जो है, मैं आपको यहाँ बता दूं, ये जो एनी बेसेंट थी, इन्होंने, इन्होंने भी दो समाचार पत्र निकाले थे। एक का नाम था न्यू इंडिया, इंडिया, और दूसरे का नाम था कॉमन वैली। न्यू इंडिया और दूसरे का नाम था कॉमन वैली, न्यू इंडिया और कॉमन वैली। और ये दोनों ही इंग्लिश में लिखे थे। न्यू इंडिया जो है ये दैनिक था, मतलब प्रतिदिन आता था, और कॉमन वैली जो है वो साप्ताहिक था, मतलब वीकली आता था। एक बात। दूसरी चीज़ ये जो है एनी बेसेंट का लीग जो है वो ये राष्ट्रीय पार्टी थी, मतलब नेशनल लेवल की पार्टी थी, ये एक राष्ट्रीय पार्टी थी। ये राष्ट्रीय पार्टी क्यों बन गई थी? क्योंकि एनी बेसेंट पहले से थियोसोफिकल सोसाइटी चला रही थी और हर शहर में उनकी, इसकी कुल छः प्रांत, इसकी कुल छः शाखाएं थी और इसकी बेटा 200 शाखाएं थी, 200 ब्रांचेस, 200 शाखाएं। और ये 200 शाखाएं पहले से थियोसोफिकल सोसाइटी की शाखाएं थीं, तो एनी बेसेंट ने उन्हीं थियोसोफिकल सोसाइटी की शाखा को इससे जोड़ दिया और एक तरह से नया जो है वो, आ, होम रूल लीग आंदोलन को, एनी बेसेंट की लीग को एक नया स्थान मिला, जगह मिली। फिर उसके बाद जो है <clears throat> इन दोनों में अंतर पढ़ने के बाद अब हम आगे एनी बेसेंट का लीग हमने अभी देखा। अच्छा, अब आपसे कभी क्वेश्चन पूछा जाए कि होम रूल लीग का हेड ऑफिस कहाँ था, और ऑप्शन में आते पूना, अडियार, लखनऊ, कानपुर। तो आप अडियार लगा के आना, ये कंफ्यूज नहीं होना कि उन्होंने तिलक का पूछा है या एनी बेसेंट का पूछा है। एनी बेसेंट की जो लीग थी वो राष्ट्रीय दल था, वो राष्ट्र पूरे देश में फैला हुआ था, वो बड़ा दल था, इसलिए एनी बेसेंट वाला आंसर सही होगा। एक चीज। और दूसरी चीज सेकंड वन, अभी हम लोग ये देखेंगे कि ये आंदोलन होम रूल लीग आंदोलन समाप्त कैसे हो गया। तो बेटा 20 अगस्त 1920 को भारत मंत्री जिनका नाम था मॉन्टेग्यू, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स आगे हम पढ़ेंगे, तो मॉन्टेग्यू जिनका नाम था उन्होंने घोषणा की थी कि भारत के प्रशासन में भारत के लोगों का जो है वो हिस्सेदारी जो है वो बढ़ाई जाएगी। इस घोषणा को लेकर कांग्रेस दोबारा से दो भागों में बट गई। वो कह रहे थे कि हम जो है भारत के लोगों के प्रशासन में बढ़ावा देंगे। कांग्रेस के नरम दल के नेता कहते थे कि चलो कम से कम इतना तो दिया। गरम दल के नेता कह रहे थे नहीं ये पर्याप्त नहीं है, हमें प्रशासन में नहीं हमें राजनीति में भी अधिकार चाहिए, हमें प्रशासन में नहीं हमें राजनीति में भी अधिकार चाहिए। इसी बात पर दोबारा से थोड़ा अनमन हुआ। और आप सब बालक जानते हैं कि इसी के विरोध में 1918 में सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने भारतीय उदारवादी संघ की स्थापना की। एक, एक चीज। दूसरी बात, इस आंदोलन के दौरान ही एनी बेसेंट गिरफ्तार हो गई। अच्छा, बाल गंगाधर तिलक जो हैं वो कहाँ चले गए? लंदन चले गए वैलेंटाइन चिरोल पर केस करने के लिए। इसीलिए ये होम रूल लीग आंदोलन जो है बाद में धीरे-धीरे समाप्त हो गया। मैं आपको समझाना ये चाह रहा था कि ये इतना बड़ा आंदोलन जो है वो इसलिए शांत हो गया, इसलिए रुक गया क्योंकि एनी बेसेंट को गिरफ्तार कर लिया गया और एनी बेसेंट की बाद में थोड़ी सी मेंटलिटी भी चेंज हो गई। उन्होंने सोचा ठीक है जो दिया है वो बहुत है। दूसरा चीज़ जो है बाल गंगाधर तिलक जो हैं वो वैलेंटाइन चिरोल पर केस करने के लिए जो है वो कहाँ चले गए बेटा? वो चले गए आपका जो है लंदन चले गए। इसके साथ ही <clears throat> आज हम लोगों ने तीन टॉपिक को पढ़ा है। पहला था दिल्ली दरबार, दूसरा था लखनऊ अधिवेशन, तीसरा था होम रूल लीग आंदोलन। अगली क्लास में हम गांधी जी को पढ़ेंगे, गांधी जी का भारत आगमन, गांधी जी के द्वारा भारत में भारत के राष्ट्रीय आंदोलन को संभालना। अब मेन आंदोलन आएगा, बहुत इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग टॉपिक आएंगे, स्टोरीज आएंगी, आप सुनेंगे, पढ़ेंगे, लिखेंगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। एक चीज़, इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। दो चीज़ें, आप भी इसका नोट्स बनाइएगा, उसको पढ़िएगा। और देखिए कुछ लोग बराबर कह रहे हैं कि यूपी सरकार में वैकेंसी नहीं आएगी एक साल तक। हम्म?
ऐसे लोग आपको मुझे समझ नहीं आते, इतने नेगेटिव लोग आपको कहाँ से मिल जाते हैं। ऐसे लोगों से दूरी बनाए रखें। ऐसा कुछ नहीं है, कोई नहीं है ऐसा, कहीं ऐसा ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं है, समझ रहे हैं। वैकेंसी आएगी, हंड्रेड परसेंट आएगी, आप बस मेहनत से पढ़ते रहिए और वैकेंसी आए, आपका सिलेक्शन होना चाहिए। ऐसा न हो बेटा कि छः महीने बाद वैकेंसी आ जाए और आप और आप जो हैं छः महीने तक घूम रहे हैं, टहल रहे हैं, पढ़ ही नहीं रहे। जो लोग पढ़ रहे हैं उनका सिलेक्शन हो जाए। इसलिए आप प्रॉपरली मेहनत करें, इस लॉकडाउन का प्रॉपरली फ़ायदा उठाएं, अफवाहों से बचें, समझ रहे हैं। यूपी सरकार के अलावा भी बहुत सारे ऑप्शन आपके पास है, एसएससी का है, रेलवे का है, बहुत सारे ऑप्शन हैं। इसके साथ ही मैं अपनी आज की बात समाप्त करता हूँ। Thank you, thank you so much.